नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मुशर्रफ हुसैन आपका एक बार फिर से अपने इस चैनल पे स्वागत करता हूं। आज हम जो जानकारी देंगे दोस्तों वो देंगे appendix या appendicitis बीमारी के बारे में, क्योंकि appendicitis बीमारी बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है अगर समय पे उसका diagnosis ना हो और उसका इलाज ना किया जाए तो। बात करते हैं एक्चुअल में appendix होता क्या है। appendix जो है वो एक vestigial organ है जो बॉडी के या पेट के निचले हिस्से में इस तरफ यहाँ दाहिनी तरफ right iliac fossa में पाया जाता है। इसको vestigial organ की कैटेगरी में इसलिए रखा जाता है कि इसका कोई यूज़ नहीं देखा गया है बॉडी के अंदर। ये कुछ आठ से दस सेंटीमीटर लंबा एक ऑर्गन है जो बड़ी आंत और छोटी आंत के बीच में जुड़ा होता है। तो ये बड़ी आंत यहाँ से जाती है, छोटी आंत अगर यहाँ से जाती है तो दोनों के बीच में यहाँ पे ये एक छोटा सा ऑर्गन जैसे आप इस डायग्राम में देख रहे हैं लटका रहता है और इसके अंदर ओपनिंग होती है, ये इसके अंदर रास्ता खुला होता है। तो इसके अंदर कुछ कंटेंट्स, भोजन के कंटेंट या मल के कंटेंट भी जा सकते हैं और यही कारण होता है appendicitis होने का। तो अब बात करते हैं कि एक्चुअल में appendicitis क्या होता है, what is the difference between appendix and appendicitis. तो appendix एक ऑर्गन है और जब इस appendix के अंदर कुछ किसी कारण से इन्फ्लामेशन हो जाए या स्वेलिंग आने लगे तो इस कंडीशन को हम appendicitis कहते हैं। Appendicitis जनरली दो तरह का होता है, एक acute appendicitis होता है जो एक बहुत ही सीवियर कंडीशन होती है, बहुत ज़्यादा पेनफुल कंडीशन होती है, और दूसरी कैटेगरी होती है जिसको हम chronic appendicitis कहते हैं। chronic appendicitis में जो लक्षण है वो कम सीवियरिटी के होते हैं, माइल्ड सिम्टम्स होते हैं। तो बात करते हैं कि दोस्तों ये appendicitis होता क्यों है, ये कारण क्या है कि इसमें स्वेलिंग वगैरह आ क्यों जाती है। अगर vestigial organ है तो फिर इसको पड़ा रहने का फ़ायदा भी क्या है। तो दरअसल इसके बहुत सारे कारण हैं। वो किसी भी कारण से अगर जो ल्यूमेन है, appendix का जो रास्ता है, वो अंदर की तरफ से अगर बंद हो जाता है, अब उसके कारण हो सकते हैं कि उसमें इन्फेक्शन भी हो सकता है, आ, उसमें कोई बाहर से कोई चीज़ यानी कि मल का कोई टुकड़ा अंदर चला जाए और वहीं पे रह जाए और उसके कारण इन्फेक्शन हो जाए, या हम खाने में कुछ बारीक बीज वाली कोई सब्ज़ी खाते हैं, कोई ऐसा फल खाते हैं कि वो बीज इस ल्यूमन में चला जाए और जिसके कारण रास्ता बंद हो जाए, या कई बार जो पेट के कीड़े हैं वो भी उस तरफ चले जाते हैं, छोटा कोई कीड़ा वहाँ जाके अगर पहुँच जाता है और वो बाहर नहीं निकल पाता तो उसके कारण भी appendix का जो रास्ता है, जो ल्यूमन है, वो बंद हो जाता है। उसके अलावा वहाँ पे अगर कोई पैथोलॉजी डेवलप हो जाए, कोई किसी तरह का ट्यूमर बन जाए, तो इस के कारण भी अगर रास्ता बंद हो जाता है तो वो पैथोलॉजी कोई भी हो, कारण कोई भी हो, अगर उसका रास्ता बंद हो जाता है appendix का तो वहाँ पे स्वेलिंग आने लगती है, इन्फ्लेमेशन बढ़ने लगता है, तो इस कंडीशन को हम appendicitis कहते हैं। आगे ये फर्दर क्या होता है, इसकी इसकी पैथोलॉजी क्या है, तो उसमें जैसे ही ये रास्ता बंद हो जाता है तो अंदर कुछ कलेक्शन शुरू हो जाते हैं। एक तो स्वेलिंग बढ़ गई, स्वेलिंग हो गई तो वहाँ पे म्यूकस इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। अब इसको म्यूकस को निकलने के लिए कोई रास्ता बन, बनता नहीं है, कोई बचता नहीं है, तो जब ये कलेक्शंस बढ़ने लगते हैं तो वहाँ पे एक दबाव पड़ने लगता है।
तो जैसे खून वापस जाता है सारे ऑर्गन से हार्ट की तरफ को, तो वो खून दबाव के कारण वापस नहीं जा पाता और वहाँ पे एनगॉर्जमेंट और ज़्यादा बढ़ जाता है। हालांकि उस समय तक ब्लड की जो सप्लाई है वो आती रहती है और ज़्यादा अगर प्रेशर बढ़ता है तो वहाँ पे फिर ब्लड की सप्लाई भी कम होने लगती है, उसको हम इस्चेमिक कंडीशन कहते हैं। और जब ये कंडीशन आ जाती है तो उस समय appendix के रप्चर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और अगर appendix इस समय पे रप्चर हो जाती है तो जो भी कंटेंट था, जो भी इन्फेक्टेड मटेरियल था appendix के अंदर, वो स्टमक के अंदर फैल जाता है। और जैसे ही स्टमक के अंदर फैल जाता है तो वहाँ पे इन्फ्लामेटरी रिएक्शन होता है और फिर सेप्सिस की कंडीशन हो जाती है, यानी कि खून में या सारी बॉडी में इन्फेक्शन फैल जाता है और उसके बाद मल्टी ऑर्गन फेलियर में पेशेंट जा सकता है, जिसकी वजह से डेथ भी मरीज़ की हो सकती है। तो इसलिए बहुत ही ख़तरनाक बीमारी कही जाती है अगर समय पर diagnosis या उसका इलाज ना किया जाए तो। और ये जो बीमारी है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है, ख़ास तौर से 10 साल से और कुछ 45-40 साल की उम्र के लोगों में ज़्यादा ये बीमारी होने के चांसेस रहते हैं। मेल ज़्यादा प्रोन है कंपेरेटिव टू फीमेल, यानी कि मर्दों को ये बीमारी ज़्यादा होती है। ये कंडीशन ऐसी है appendicitis की कि बहुत सारी बीमारियों से मिमिक करती है। तो जैसे रीनल कॉलिक एक कंडीशन है, तो अगर किसी को राइट किडनी का स्टोन है या राइट किडनी में इन्फ्लामेशन है या यूरेटर में स्टोन है तो वो भी उसी तरह का दर्द होता है जैसे appendicitis का दर्द होता है। तो ये बहुत ज़्यादा मिमिक करता है कई बार appendicitis से रीनल स्टोन्स का दर्द। आ, दूसरी कंडीशन कई बार कोलाइटिस की कंडीशन में भी देखा गया है। और जो appendix की पोजीशंस होती हैं, ये एक्चुअल में appendix की पांच पोजीशन होती हैं, रेट्रोसिकल होती है, पेल्विक होती है, सबसीकल होती है, पेरी इलियल होती है, पोस्ट इलियल होती है और कुछ अदर कंडीशंस भी होती हैं। तो इनके हिसाब से जो है मरीज़ को दर्द होता है। तो अगर रेट्रोसिकल कंडीशन होती है तो उसकी पोजीशन जो है वो थोड़ा सा गॉल ब्लैडर की तरफ होती है। तो कई बार अगर एक्यूट कोलेस्टाइटिस वाला जो दर्द है और appendicitis का जो दर्द है उसमें भी कई बार कन्फ्यूज़न होता है, तो ये भी एक डिफरेंशियल diagnosis की कंडीशन बनती है। एक और कंडीशन होती है औरतों में, जैसे अगर किसी को ओवरीज़ का रप्चर हो जाए, राइट साइड की ओवरी का किसी फीमेल को, तो ये बहुत ज़्यादा मिमिक करता है appendicitis के दर्द से। सिमिलरली एक्टोपिक प्रेगनेंसी में भी अगर राइट साइड की एक्टोपिक प्रेगनेंसी है तो उसमें भी appendicitis से मिलते जुलते लक्षण आते हैं। तो ये डिफरेंशियल diagnosis करना ज़रूरी है और ये सारी कंडीशंस बहुत ख़तरनाक हो सकती हैं अगर समय पर diagnosis ना किया जाए तो। अब बात करते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। एक्चुअल में जो इसके सिम्टम्स हैं वो जैसे ही ब्लॉकेज शुरू होता है या वहाँ पे इन्फेक्शन होता है appendix के अंदर, तो 12 से 36 घंटे में इसके सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं। और पहला सिम्टम जो है वो पेरी अम्बिलिकल रीजन में आता है। जो अम्बिलिकस है, जो नाभि है, उसके आसपास से दर्द शुरू होता है। ये दर्द की शुरुआत हल्केपन से होती है, लेकिन ये दर्द कंटिन्यू होता है, बीच में बिल्कुल भी नहीं रुकता और बढ़ते चला जाता है। और ऐसे बढ़ता है कि बहुत सीवियर होता है और उसके बाद जैसे जैसे इन्फ्लामेशन या सूजन ज़्यादा बढ़ जाती है तो ये दर्द जो है वो right iliac fossa, जो ये राइट साइड है नीचे का हिस्सा, यहाँ पे ये दर्द मरीज़ को ज़्यादा महसूस होता है। बहुत ज़्यादा वहाँ पे टेंडरनेस होती है, यानी कि दबाने से दर्द महसूस होता है। और जो टेंडरनेस है वो जो हम ऊपर पोजीशंस की बात कर रहे थे उसके हिसाब से इधर उधर वारी भी कर सकती है उस दर्द की लोकेशन या पोजीशन।
जो इसके बाकी लक्षण है, दूसरे लक्षण है, उनमें वॉमिटिंग बहुत कॉमन है, दर्द के साथ उल्टी आना, जी मतलाना, नोजिया या भूख का कम लगना। उसके साथ साथ बुखार भी इसमें देखा गया है, लेकिन बुखार वेरी करता है। अगर इन्फेक्शन ज़्यादा हो तो बुखार तेज़ होता है, अगर इन्फेक्शन कम है तो बुखार उतना ज़्यादा नहीं होता। फिर भी ये निन्यानवे से कुछ 102 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बुखार इसमें ऐसे मरीज़ों में नोटिस किया गया है। कुछ मरीज़ों में जो है वो कुछ यूरिनरी सिम्टम्स भी देखे गए हैं कि उनको पेशाब में जलन या दर्द के साथ पेशाब आना, और कुछ मरीज़ों में डायरिया या कॉन्स्टिपेशन भी देखा गया, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। तो ये कुछ अलग तरह के सिम्टम्स हैं जो इस जो appendicitis के मरीज़ों में देखे जाते हैं। तो इन लक्षणों के आधार पे इस बीमारी को आसानी से डायग्नोज किया जा सकता है। clinical examination से बहुत हद तक पता लग जाता है कि ये appendicitis है, लेकिन फिर भी diagnosis को कंफर्म करने के लिए कुछ जांचें करना ज़रूरी होता है। वो जांचें कौन कौन सी हैं? उनमें से कुछ ब्लड की जांचें भी होती हैं, जैसे ब्लड के अंदर जो टी एल सीज़ हैं या वाइट ब्लड सेल्स का जो काउंट है वो बढ़ जाता है, ग्यारह हज़ार से ऊपर चला जाता है, और न्यूट्रोफिल्स का जो काउंट है वो भी बढ़ जाता है, जो सी रिएक्टिव प्रोटीन है उसका लेवल बढ़ जाता है। उसके अलावा अल्ट्रासाउंड एक बहुत अच्छी जांच है जिससे appendicitis का पता लगाया जा सकता है। appendix में सूजन कितना है, कितना वहाँ पे कलेक्शन है, कोई एब्सेस तो नहीं है, वॉल की थिकनेस क्या है, ये सारी चीज़ें पता लगाई जा सकती हैं। लेकिन एक ड्रॉबैक ये भी होता है कि अगर सूजन बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे इन्फ्लामेशन बहुत ज़्यादा है, तो कई बार जो appendix है वो छुप जाती है इस सूजन के पीछे और अल्ट्रासाउंड में दिख नहीं पाती है। तो ऐसी कंडीशन में जो सीटी एब्डोमेन है वो बड़ा मददगार साबित होता है। उससे हम बहुत आसानी से appendix या उसके इवन कारणों का भी पता लगा लेते हैं, उससे सारी चीज़ें विजुअलाइज हो जाती हैं सीटी स्कैन के थ्रू। इसको हम गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट भी कहते हैं appendicitis को डायग्नोस करने के लिए। कुछ कंडीशंस में ऐसा भी होता है कि जहाँ पे आप सीटी स्कैन भी नहीं कर सकते हैं, जैसे प्रेगनेंसी में या प्रेग्नेंट वुमेंस में जहाँ पे हम सीटी स्कैन नहीं कर सकते, रेडिएशन नहीं दे सकते, तो हम वहाँ पे एमआरआई के थ्रू भी इस बीमारी को डायग्नोसिस कर सकते हैं। ये तो हमने बात की दोस्तों कि diagnosis क्या होता है। अब जैसे ही आपने diagnosis कर लिया तो अब इसका ट्रीटमेंट भी करना बहुत ज़रूरी है। अब ट्रीटमेंट क्या हो सकता है, ट्रीटमेंट कैसे करते हैं, तो आ, सबसे पहले तो ये है ज़रूरी कि इस कंडीशन में इमरजेंसी हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है। अगर किसी को भी राइट एब्डोमेन में नीचे की तरफ दर्द होता है तो इसको इग्नोर ना करें, फ़ौरन आप इमरजेंसी हॉस्पिटलाइजेशन करें या किसी सर्जन को दिखाएं। और एक ये एहतियात रखें कि उस मरीज़ को मुंह से ना दें कुछ भी, उसको नील ओरली रखें। उससे फ़ायदा ये होगा कि अगर मान लो एक इमरजेंसी सर्जरी करने की ज़रूरत पड़ी तो ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मरीज़ को सर्जरी करने से कुछ घंटे पहले खाना पीना बंद करा दिया जाता है अनेस्थेसिया देने के लिए। और एक और ज़रूरी बात होती है इसमें इसमें कोई पेन किलर नहीं देना चाहिए, दर्द को रोकने की दवाई नहीं देनी चाहिए, क्योंकि अगर दर्द को रोकने की दवाई दे दी जाती है तो जो दर्द है वो कम हो जाता है, लेकिन जो अंदर की पैथोलॉजी है वो तो बढ़ती रहती है, इन्फ्लामेशन भी बढ़ता है, सूजन भी बढ़ती है, कलेक्शन भी बढ़ता है, और मरीज़ को पता नहीं लगता और appendix रप्चर हो जाती है। और जब रप्चर हो जाती है appendix तो फिर सेप्सिस की कंडीशन पैदा होने के बाद मल्टी ऑर्गन फेलियर में भी पेशेंट जा सकता है अगर समय पर ट्रीटमेंट ना मिले तो। इसलिए दर्द की दवाई नहीं देना चाहिए appendicitis के मरीज़ों को।
अब बात करते हैं इसके एक्चुअल ट्रीटमेंट के बारे में। आ, तो दो तरह का ट्रीटमेंट हो सकता है। पहला ट्रीटमेंट नॉन सर्जिकल या जिसको मेडिकल ट्रीटमेंट कहते हैं वो भी हो सकता है। तो ये ख़ास तौर से तब किया जाता है कि अगर माइल्ड सिम्टम है, पहली बार किसी को हल्के सिम्टम आए, बहुत एक्यूट कंडीशन नहीं है, तो उस समय से एक ट्रायल लिया जा सकता है कुछ ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स देने के बाद। और बहुत बार ये देखा गया है कि ये ठीक भी हो जाती है बीमारी, लेकिन दोबारा होने के चांसेस भी रहते हैं। तो अगर दोबारा होता है तो फिर आपको सर्जिकल ट्रीटमेंट की तरफ जाना ही पड़ता है। जनरली chronic appendicitis के केसों में इससे आराम मिल जाता है मेडिकल मैनेजमेंट से, लेकिन अगर एक्यूट कंडीशन है, बहुत सीवियर कंडीशन है, तो फिर आपको सर्जिकल ट्रीटमेंट की ही ज़रूरत पड़ती है और उसको हम कहते हैं अपेंडेक्टमी, यानी कि appendix को काट के रिमूव कर देना, बॉडी से बाहर निकाल देना। अपेंडेक्टमी दो तरह की होती है। एक होता है लेप्रोस्कोपिक अपेंडेक्टमी, यानी कि जो दूरबीन के ज़रिए ऑपरेशन किया जाता है उसको हम लेप्रोस्कोपिक अपेंडेक्टमी कहते हैं। आ, दूसरा होता है जिसको हम ओपन अपेंडेक्टमी कहते हैं। ओपन अपेंडेक्टमी कब की जाती है? वो तब की जाती है कि अगर हम लेप्रोस्कोप के द्वारा अगर appendix को ना निकाल पाएँ, जिसमें कुछ कॉम्प्लिकेशंस की कंडीशन में ऐसे होता है, जैसे अगर एब्सिस डेवलप हो जाए या वहाँ पे बहुत सारे एडिजन्स हों या appendix का रप्चर हो जाए या कुछ और दूसरे कॉम्प्लिकेशंस हैं जहाँ पे लेप्रोस्कोप यूज़ नहीं किया जा सकता है, तो फिर आपको ओपन अपेंडेक्टमी करनी पड़ती है। ओपन अपेंडेक्टमी में एक्चुअल में चीरा बड़ा लगता है, मरीज़ को कई दिनों तक अस्पताल में रहना पड़ता है, खून भी ज़्यादा बहता है और ये कॉम्प्लिकेटेड भी होती है सर्जरी। वहीं दूसरी तरफ जो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी है उसमें बहुत छोटे छोटे तीन चीरे लगते हैं, खून बहुत कम बहता है, मरीज़ मरीज़ मुश्किल से दो दिन अस्पताल में रुक के घर पे वापस आ जाता है और दो से तीन हफ्ते में अपने काम पे वापस जा सकता है। तो बेहतर तो यही है कि लेप्रोस्कोपिकली appendix को निकाल दिया जाए दूसरे कॉम्प्लिकेशन से बचने के लिए। जो बड़ा कॉम्प्लिकेशन है, हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, जो रप्चर है वो बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेशन है और दो से पाँच परसेंट केसेस में रप्चर देखा गया है और उसके बाद डेथ भी ऑब्जर्व की गई है। कुछ केसेस में फिस्टुलाज का भी एक कॉम्प्लिकेशन देखा गया है, जो आंतों के अंदर फिस्टुला बन जाते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपके अंदर जो भी appendix को लेके या appendicitis को लेके सवाल थे वो सवालों का जवाब आपको मिल गया होगा। और अगर उसके अलावा फिर भी आपके मन में कोई सवाल है, कुछ क्वेरीज हैं, तो आप तो आप कमेंट बॉक्स में जाके अपने सवाल आ, मेरे तक भेज सकते हैं, लिख सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको उन सवालों का सही सही जवाब दिया जाए। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, जानकारी भरा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।